तो ISL Season 8 का मैच नंबर 15 हो चुका है खत्म। मैच हो रहा था Jamshedpur FC versus HyderabadFC. मैंने आपको बताया था कि दोनों टीम भाई 50-50 नजर आ रहा है, दोनों के बीच टफ कंपटीशन होगा और भाई हुआ है और मैच का रिजल्ट ड्रॉ रहा है। दोनों ही टीम 50-50 था। मैंने आपको प्रिडिक्शन में भी बताया था कि ड्रॉ होने का चांस ज़्यादा है। जमशेदपुर एफसी अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, उनका दबदबा रहेगा मैच पे, लेकिन मैच का रिजल्ट ड्रॉ भी आ सकता है। अगर जीतना है तो जमशेदपुर एफसी जीत सकता है। तो आपको सब कुछ यहाँ पर लग चुका है पता, मैंने आपको जिस तरीके से बताया था उस तरीके का ही मामला यहाँ पर हुआ है। चलिए इस मैच के हम लोग रिव्यू कर लेते हैं, दोनों टीमों ने किस तरीके से परफॉर्मेंस किया है वो मैं आपको बताऊंगा। मैच का स्टोरी क्या रहा है, कौन सा खिलाड़ी ने अच्छा किया है, उसके ऊपर भी चर्चा रहेगा। तो आपको ये सब कुछ अगर जानना है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहना। तो हम सबसे पहले स्टोरी के बारे में बात कर लेते हैं। स्टोरी भाई मैं आपको एकदम शॉर्ट में यहाँ पर बताने जा रहा हूँ, टाइम का थोड़ा प्रॉब्लम है आज मेरे को, इसलिए एकदम शॉर्ट में जा रहा हूँ। दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन जो था भाई मैंने आपको बताया था उस तरीके का ही था, छोटा मोटा चेंजेस आपको देखने को मिला है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन। हालांकि जमशेदपुर एफसी ने भाई पहले हाफ में बहुत ही अच्छा शुरुआत किया था, उनका जो अटैक था भाई वो बहुत ही अच्छा हो रहा था। पूरा जो फर्स्ट हाफ था हम लोग कह सकते हैं कि जमशेदपुर एफसी के नाम ही गया है और उनको गोल भी मिल चुका था। उनको एकदम हाफ टाइम से ठीक पहले एक गोल मिल गया था और स्टुअर्ट भाई बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस कर रहा था। एक तो उन्होंने ज़बरदस्त शॉट लगाया था भाई वन वन सिचुएशन में, लेकिन किस्मत उनके साथ नहीं था भाई, पोस्ट में जाकर टकरा कर बॉल फिर से वापस आ गया। हाँ, यहाँ पर भाई बहुत ही बड़ा बैड लक है स्टुअर्ट का, ग्रेग का, और उन्होंने भाई लगातार कोशिश किया है। 41 मिनट पर उनको अपना पहला गोल मिल चुका था, जमशेदपुर एफसी लीड ले लिया और उसके बाद फर्स्ट हाफ खत्म हुआ। सेकंड हाफ स्टार्ट होते ही हमें थोड़ा बहुत रंग बदलते हुए दिखाई दिया था हैदराबाद एफसी, जिसके चलते भाई हैदराबाद एफसी ने भी एक गोल यहाँ पर लगा दिया था और इक्वलाइजर हासिल कर लिया था। आप लोग देख सकते हो कि फर्स्ट हाफ के बाद जब सेकंड हाफ में रोहित धानु का एंट्री हुआ था, अनिकेत ज़्यादा बाहर जाने के बाद वहीं से ही भाई इनका स्पेस, इनका स्पीड सब कुछ नज़र आ रहा था फाइनल थर्ड पर और बहुत ही अटैकिंग थ्रेट दे रहा था। जमशेदपुर एफसी की डिफेंस लाइन को थोड़ा बहुत हमें खतरे में पड़ते हुए दिखाई दिया, जिसके चलते भाई 56 मिनट पर जाओ विक्टर ने एक शानदार असिस्ट किया था बार्थोलोम्यू ओगबेचे को। बार्थोलोम्यू ओगबेचे एकदम भाई बॉक्स के ठीक बाहर ही था और वहाँ से बॉल पास कर रहा था, अपना जो पेस है भाई क्रिएट कर रहा था और उनका जो राइट पैर है भाई यहाँ पर बहुत ही शानदार वर्क किया है। फिनिश जो था भाई देखने लायक था, वर्ल्ड क्लास गोल। इस तरीके से स्पेस बनाकर बॉक्स से ठीक बाहर और इस तरीके का फिनिश है भाई, मज़ा आ गया गोल देखने में। बहुत ही उम्दा फिनिश था ओगबेचे का। सभी सोच रहे थे कि एक स्ट्रॉन्ग शॉट आने वाला है, लेकिन उन्होंने सिर्फ बॉल को भाई पास दिया है, बॉल को सिर्फ धकेला है और बॉल का प्लेसमेंट जो तो भाई वो एकदम करेक्ट था, जिसके चलते एक गोल यहाँ पर हैदराबाद एफसी को मिल चुका था और यहाँ से ही भाई इक्वलाइजर इस मैच पे आ गया था। उसके बाद थोड़ा बहुत हावी होते हुए दिखाई दिया था हमें अंत में आते आते जमशेदपुर एफसी, लेकिन भाई उन्होंने अपने चांस को भुनाया नहीं है। बहुत सारे चांस उन्होंने क्रिएट किया था लेकिन उसको भुना नहीं पाया है, जिसके चलते मैच के स्कोर लाइन वन वन पर ही ख़त्म हुआ और भाई ए मैच में दोनों टीम ने एक एक पॉइंट हासिल किया है। दोनों ने अच्छा खेला है और यहाँ पर मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं जमशेदपुर एफसी एक विन डिजर्व करता है क्योंकि उन्होंने अच्छा खेला था पहले हाफ में, लेकिन पूरा अगर चीज़ देखा जाए तो एकदम फिफ्टी फिफ्टी मामला हम लोग कहेंगे। हालांकि थोड़ा थ्रेट लग रहा था यहाँ पर जमशेदपुर एफसी की तरफ से, जमशेदपुर एफसी ज़्यादा प्रेशर दे रहा था हैदराबाद एफसी के डिफेंस लाइन के ऊपर, लेकिन हैदराबाद एफसी उतना ज़्यादा नहीं दे पाया था। तो कुछ इस तरीके का ही मैच का स्टोरी था, उतना डिटेल में मैंने आपको नहीं बताया है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ कुछ प्लेयर्स के बारे में तो भाई हैदराबाद एफसी की तरफ से बहुत सारे खिलाड़ी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जिंगन सना, आशीष राय, ये सभी खिलाड़ी अपना जान झोंक दिया था। वन का जो डिफेंस था भाई वो भी बहुत ही अच्छा नज़र आया। हैदराबाद एफसी की डिफेंस लाइन बहुत ही अच्छा काम किया था क्योंकि जो थ्रेट बन के आ रहा था भाई जमशेदपुर एफसी को बहुत ही खतरनाक था और उन सभी को भाई यहाँ पर और डिसमिस कर रहा था। जाओ विक्टर फिर से भाई अपने आप को यहाँ पर दिखाया है, उन्होंने अपना परफॉर्मेंस जो डाला था भाई आज के मैच पे वो भी बहुत ही ज़्यादा काबिल तारीफ़ है। मोहम्मद यासिर बहुत ही अच्छा खेला है, ओगबेचे का जो फिनिश था भाई वो भी बहुत ही अच्छा था। जुएल चीनीज ने भी भाई आज खासा खेला है, लेकिन एडू गार्सिया क्यों नहीं खेला है भाई मुझे पता नहीं है। दूसरी तरफ अगर जमशेदपुर एफसी की बात करूँ तो यहाँ पर भाई आपको मरी नज़र आया नहीं आज, तो दोनों का क्या इंजरी कंसर्न है या भाई क्या मामला है मुझे पता नहीं है। वो बेंच पर भी भाई नहीं था, तो उसके बारे में अगर मुझे कुछ पता चलता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। लेकिन जमशेदपुर एफसी की तरफ से भी भाई बहुत सारे खिलाड़ियों ने अच्छा अपना परफॉर्मेंस दिया है। एली सबिया उन्होंने बहुत ही अच्छा डिफेंसिव लाइन को आज मेंटेन किया है। उसके बाद पीटर हार्टेल का भी भाई एंट्री हुआ था सब्स्टिट्यूशन में, बाद में उनको प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं किया गया था क्योंकि लगातार मैच खेला है तो रेस्ट भी चाहिए भाई, आपको थोड़ा रिलैक्स भी होना पड़ेगा। इसके अलावा कोमल ठाकुर ने अच्छा खेला है, जितेंद्र सिंह एक खिलाड़ी भी भाई अपना आपको प्रूव कर रहा है। और उसके बाद अगर मैं अफरन की बात करूँ तो भाई भाई आज तो एकदम ज़बरदस्त परफॉर्मेंस डाल दिया था ग्रेग स्टुअर्ट ने। वाल्किस को भी भाई कुछ मौका मिला था लेकिन उन्होंने मौके को भुनाया नहीं है, लेकिन स्टुअर्ट ने भाई आज बहुत ही अच्छा खेला है। आप लोग देख सकते हो इनको Hero ऑफ द मैच भी चूज किया गया है आज के मैच के लिए। तो भाई इस मैच के बारे में इतना ही बातचीत है और कुछ बात मैं आपको यहाँ पर बढ़ा चढ़कर नहीं बता रहा हूँ आज की वीडियो में। फिलहाल के लिए यहीं पर एंड कर रहा हूँ। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।